एक तरफ जहां इजराइल हमास की जंग चल रही है तो वहीं फिलिस्तीन के राष्ट्रपति अब्बास को मारने की कोशिश हुई और मर गया बॉडीगार्ड। जानेंगे अब्बास के मरने से किसे होगा फायदा। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ क्या अमेरिका के डर से पाकिस्तान ने फलस्तीन मामले में अपना रूप बदला है? फंड को लेकर क्या रोक लगाई है पाकिस्तान ने? जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने China और पाकिस्तान दोनों बॉर्डर पर खास इंतजाम कर दिए हैं। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कई सारे अरब देशों में बदलाव आ रहा है और ये बदलाव क्यों आ रहा है, साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर भी बदलाव आ रहा है, उसकी बात करेंगे। पर उससे पहले एक बड़ी महत्वपूर्ण घटना हुई है और ये घटना स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, एक स्क्रीनशॉट दरअसल बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय बन गई है। फिलिस्तीन के राष्ट्रपति हैं अब्बास और फिलिस्तीन के राष्ट्रपति अब्बास की हत्या की कोशिश हुई है। आपको बता दें, ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक महमूद अब्बास के बॉडीगार्ड को गोली लगी है। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इस स्क्रीनशॉट को। इसमें फिलिस्तीन के राष्ट्रपति पर गोली चलाई जाती है, लेकिन वो गोली उनके बॉडीगार्ड को लगती है, बॉडीगार्ड गिर जाता है। फलस्तीनी राष्ट्रपति की हत्या की इस कोशिश ने पूरे क्षेत्र में दहशत पैदा कर दी है और सवाल उठ रहे हैं कि आखिर कौन फलस्तीनी राष्ट्रपति को मारने की कोशिश कर रहा है। फलस्तीनी राष्ट्रपति पर उस वक्त हमला किया गया जब इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने संकेत दिया है कि हमास को खत्म करने के लिए गाजा की जिम्मेदारी पहले इजराइल संभालेगा और फिर गाजा को फलस्तीनी प्राधिकरण को सौंप दिया जाएगा। कथित तौर पर वेस्ट बैंक में फलस्तीनी सुरक्षा प्रतिष्ठानों के भीतर संगठित सन्स ऑफ अबू जंदाल ने राष्ट्रपति महमूद अब्बास को इजराइल के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए 24 घंटे का समय दिया था। समय सीमा खत्म होने के साथ ही मंगलवार को अब्बास के काफिले पर हमला किया गया। इस हमले में अब्बास के एक बॉडीगार्ड को गोली मार दी गई। फलस्तीनी राष्ट्रपति पर हुए इस हमले की जिम्मेदारी सन्स ऑफ अबू जंदाल संगठन ने ली है। इससे पहले राष्ट्रपति अब्बास ने रविवार को वेस्ट बैंक में अमेरिकी विदेश मंत्री एंथनी ब्लिंकन के साथ एक बैठक की थी। ब्लिंकन के साथ अपनी मुलाकात में अब्बास ने इजराइल से गाजा पर हमले रोकने को कहा था। आपको बता दें, फलस्तीनी प्राधिकरण टू स्टेट सॉल्यूशन के साथ इजराइल के अस्तित्व को भी स्वीकारता है और वो मानता है कि अब इजराइल को स्वीकार करने के अलावा कोई और विकल्प नहीं है। लिहाजा इजराइल के साथ बातचीत करते हुए अलग फिलिस्तीन का निर्माण किया जाए और क्षेत्र में शांति की स्थापना की जाए। लेकिन हमास इसके खिलाफ है। हमास इजराइल के अस्तित्व को नकारता है। वो इजराइल को जड़ से खत्म कर देना चाहता है। हैरानी की बात यह है कि तबाह होने के बाद भी गाजा में हमास के लिए अभी भी काफ़ी ज़्यादा समर्थन है। हमास की सैन्य शाखा इज़ अल दीन अल कसम ब्रिगेड ने घोषणा की है कि उसने 7 अक्टूबर की सुबह इजराइल के खिलाफ अल अक्सा फ्लड नामक एक व्यापक हमला शुरू किया था, जिसके बाद इजराइल ने हमास के खिलाफ जवाबी कार्रवाई शुरू की। गाजा में हमास नियंत्रित फिलिस्तीन स्वास्थ्य मंत्रालय ने घोषणा की कि इजराइल ने दस हजार लोगों को मार डाला, जिसमें बच्चे, महिलाएं, बुजुर्ग हैं। गाजा पर इजरायली हमलों से करीब करीब बत्तीस हजार लोगों के घायल होने का भी दावा किया जाता है, लेकिन हम स्वतंत्र तौर पर इन आंकड़ों की पुष्टि नहीं कर सकते हैं। अब सवाल उठती है कि गाजा के लिए इजरायली सरकार की लीक हुई योजना कुछ संकेत देती है। इस योजना के तहत इजराइल सरकार की कोशिश गाजा का कंट्रोल फलस्तीनी प्राधिकरण को सौंपने का है, जो पहले भी गाजा का शासन चला चुका है, जो हिंसा को नकारता है, इजराइल के अस्तित्व को स्वीकार करता है और जो टू स्टेट सॉल्यूशन की तरफ आगे बढ़ता है। आपको बता दें, यहाँ पर फिलिस्तीन के राष्ट्रपति के लिए एक जहां डर पैदा हो गया है। वैसे आपको बता दें, थोड़ा इतिहास अजीब सा रहा है फिलिस्तीन के राष्ट्रपति का। इनसे पहले यासर अराफात भी थे और अराफात की मृत्यु भी बड़ा संदिग्ध तरीके से हुई थी। वैसे तो वो 75 साल के थे, पर अचानक से वो बीमार हुए, वोमिटिंग, पेट दर्द, साधारण लक्षण के साथ बीमार हुए, लेकिन ये बीमारी इतना ज़्यादा बढ़ गई कि जॉर्डन, इजिप्ट के बाद फ्रांस पहुंचे वो। फ्रांस के हॉस्पिटल में उन्हें एडमिट किया गया, पर इसके बाद भी वो बचे नहीं। कहा गया कि उनकी किडनी फेल हो गई। वैसे आपको बता दें, फिलिस्तीन में इसके लिए कुछ और ही कहा जाता है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। अब्बास ने ये कहा कि हम जानते हैं यासिर अराफात को किसने मारा। यहाँ पर जो आंतरिक लड़ाई है वो लड़ाई अब राष्ट्रपति तक पहुंच रही है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं ये देखा जा रहा है कि चीजें बदल रही हैं। क्या अरब जगत भी अपना स्टैंड बदल रहा है? अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है, तो आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। यूएई एक्शन लेने जा रहा है रूस के ऊपर, ऐसा कहा जा रहा है। क्या एक्शन लेने जा रहा है? तो हाल के दिनों में जो अमेरिकी वित्त मंत्रालय है, अमेरिकी वित्त मंत्रालय ने ये कहा है कि हम यूएई के ऊपर, कतर के ऊपर एक्शन लेने जा रहे हैं और कुछ कंपनियों को भी हम प्रतिबंध लगा रहे हैं। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, अमेरिका ने तुर्की, China यूएई, इन तीनों की कंपनियों पर बैन लगाया है। किस चीज़ के लिए बैन लगाया है? तो बैन इसलिए लगाया गया है क्योंकि इनकी कंपनियों पर आरोप है कि ये रूस को मदद कर रहे हैं, कई तरह के हथियार भेज रहे हैं जिससे रूस को मदद मिल रही है। और यूएई को भी ये खबर पहुंचा दिया गया है, जिसके बाद से ये देखा जा रहा और माना जा रहा है कि जल्द ही यूएई अपनी कंपनियों को बोलेगा कि जो भी कंपनियां हैं डिफेंस की और ख़ास तौर पर जो सेमीकंडक्टर की कंपनियां हैं वो गवर्नमेंट से बिना लाइसेंस लिए रूस को कोई भी सामान नहीं देंगी। धीरे धीरे ना अमेरिका का शिकंजा बढ़ता जा रहा है। आपको बता दें, अमेरिका ने हमास के लिए भी, हमने आपको पहले भी बताया था कि हमास के जो फाइनेंशियल हेल्प जहां-जहां से मिलती है उसे भी रोकने के लिए अमेरिका ने कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। और इसे देखते हुए कहीं ना कहीं पाकिस्तान के अंदर एक डर देखा जा रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, पाकिस्तान के ही एक एक्सपर्ट का ये कहना है कि बैंकों ने अब फिलिस्तीन के नाम पर फंड लेने से इनकार करना शुरू कर दिया है। बैंकों का कहना है कि हम फंड नहीं लेंगे। वैसे बात करें फिलिस्तीन के सपोर्ट की तो पाकिस्तान सचमुच में फिलिस्तीन का बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा था। यहाँ तक कि यूएन में भी पाकिस्तान ने फिलिस्तीन का सपोर्ट किया है। पर ऐसा देखा जा रहा है कि अरब दुनिया में जो दिग्गज देश हैं वो देश इस पचड़े में पड़ना नहीं चाहते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि कल की डेट में एफएटीएफ भी एक्शन ले सकता है और ऐसे में ये देश अब बचते हुए नजर आ रहे हैं। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ जो हालात बिगड़ रहे हैं, हालात बिगड़ते हुए देखकर भारत ने भी एक बड़ी तैयारी की है। China और पाकिस्तान दोनों बॉर्डर पर भारत अब एविएशन ब्रिगेड की तैयारी कर रहा है। अब ये एविएशन ब्रिगेड क्या है तो आपको बता दें, इसमें हेलीकॉप्टर्स की तैनाती होगी। खास तौर पर ऑटो पायलट वाले लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स, जिसके लिए खास तौर पर ब्रिगेड बनाया जा रहा है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। खैर, ये भारत अपनी सुरक्षा के लिए कदम लगातार उठा रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।